हलो एन वेलकम मैं हूँ पीती और आप देख रहे हैं नेताओ का फैशन फंडा मेरे साथ जैसा कि आप जानते हैं शो में हम आपको बताते हैं नेताओ के फैशन के बारे में और आज जिस नेता का फैशन फंडा हम आपको बताने जा रहे हैं उनका नाम है डिम्पल यादव हम जानते हैं कि डिम्पल को अकसर आपने साडी में ही देखा होगा अपनी परसनेलिटी के लिए चर्चित डिम्पल साडी में बेहत खुबसूरत नजर आती है इनकी सादगी ही इने औरों से अलग बनाए हुए है नए विचारो वाली डिम्पल भारतिय परंपराओं को बखू भी निभा रही है इसी वज़े से वो युवाओ और बुज़ुर्ग सभी की चहेती बन रही है डिम्पल की सादगी और मुस्कान के सभी दिवाने है डिम्पल में अदा भी है, शर्म भी है और स्टाइल भी किसी पब्लिक फंक्शन में खुद को कैसे कैरी करना है ये वो अच्छी तरह से जानती है डिम्पल अक्सर ही बॉर्डर वाली कॉटन की साड़ी पहने दिखाई देती है मौका चाहे पारिवारिक हो या राजनैतिक डिम्पल का सबसे मन पसंद परिधान साड़ी ही है वो अक्सर फैमली फंक्शन्स और पार्टीज में डिजाइनर साड़ी पहने नज़र आती है तो संसत भवन में कॉटन साड़ी में अगर आप गौर करें तो डिम्पल जादा तर प्वाटर स्लीव ब्लाउस पहनती है खास कर जब वेज जन सभाव में होती है और डिम्पल कभी भी सुन्दर दिखने के लिए मेकप का इस्तमाल नहीं करती वो हमेशा ही नो मेकप लुक में नज़र आती है फिर भी डिम्पल अपनी सादगी से सब का मन मूह लेती है और उन्ही की तरह ही उनका हेस्टाइल भी बेहत सिंपल है वो अपने बालों में लूज बन बना कर रखती है या फिर अपने बालों को खुला छोड़ देती है अपने बालों के साद डिम्पल एक्सफेरिमेंट करती कम ही नज़र आती है एक भारती है शादी शुदा नारी की तरह उनके माथे पर होती है एक मीडियम साइज की बिंदी, हाथों में एक-एक चूड़ी और कानों में छोटे-छोटे टॉप बस यही है डिम्पल का श्रंगार डिम्पल हमेशा ही पैरों में फ्लैट्स पहनना पसंद करती है इसके अलावा डिम्पल डिजाइनर बैक्स का शौक भी रखती है वो जादातर साड़ी के साथ हैंड बैक्स कैरी किये हुए दिखाई देती है ऐसा नहीं है कि डिम्पल हमेशा साड़ी ही पहनती है वेर कभी-कभी कॉटन के सूट में भी नजर आती है जो जादातर हलके रंके होते हैं और उनकी साद़गी में वो चार चान लगा देते हैं तो यह था आज का हमारा शोव आपको हमारा शोव कैसा लगा हमें कॉमेंट जरूर कीजेगा और साथ ही साथ आप नेक्स्ट किस नेता का फैशन फंडा देखना चाहते हैं ये भी comment कीजेगा और इसके साथ ही हमारे इस channel यहनी News24 को like, share and subscribe जरूर कीजेगा